Hello my dear students, UP board students के लिए एक बहुत बड़ा update यहाँ पे निकल के आ रहे हैं, क्योंकि यूपी बोर्ड ने अभी तक ऑफिशियल रूप में क्लास टेंथ के एग्जाम्स को रद्द नहीं किया है, update नहीं आया है और ऑफिशियल तरीके से update उन्होंने नहीं दिया है। और दूसरी बात करें अगर class 12 की, तो class 12 की जो टाइम टेबल है उस पर अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया कि टाइम टेबल कब जारी करेंगे और एग्जाम्स कब होंगे। तो इसके लिए आपके, आपके लिए मैं एक update लेके आया हूं आज, और ये update बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वीडियो को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको पूरा समझ में आएगा कि फैसला लेने में देरी क्यों हो रही है, मतलब बोर्ड्स इतना लेट क्यों डिसीजंस ले रहे हैं, डिसीजन फास्ट क्यों नहीं हो पा रहा है। तो हालांकि यूपी बोर्ड जो है वो class 12 की एग्जाम्स को रद्द करने के लिए वो तैयारियां कर रही है। आपको पता है कि स्कूल से उन्होंने आपका half yearly exams and pre board exams के उन्होंने मार्क्स मांग लिए एंड उसके बाद उन्होंने नाइन्थ के मार्क्स भी आपके स्कूल से मांग लिया है। आपके जो क्लास नाइन के जो मार्क्स थे वो भी आपके बोर्ड ने स्कूल से मांग लिया। मतलब तैयारी पूरी चल रही है, बट डिसीजंस अभी एक आध दिन के अंदर आपका डिसीजंस आ जाएगा। डिसीजंस लेने में इसलिए देरी हो रही है क्योंकि जो बोर्ड के जो मेंबर्स है, करीब इसमें 20 मेंबर्स है बोर्ड में, जिसमें आप जिसकी मीटिंग्स होती है और मीटिंग होने के बाद डिसीजंस लिया जाता है, तो उनमें से करीब 17 अधिकारी ऐसे हैं जो कोरोना संक्रमित, संक्रमित हैं, जो कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं, इसलिए बैठकें नहीं हो पा रही हैं। अटकलें तो ये लगाई जा रही थी कि ट्वेंटी ऑफ मई के बाद जो है आपका डिसीजन आ जाएगा, बट बैठक अभी तक नहीं हो पाई है क्योंकि 17 जो आपके अधिकारी है वो संक्रमित है और यहाँ पे उनकी मीटिंग्स नहीं हो पा रही है। और एक आध दिन में जैसे ही मीटिंग्स होता है तो उस मीटिंग्स में सारे डिसीजंस लिए जाएंगे कि क्लास टेंथ के एग्जाम्स को रद्द करने या कराने हैं। तो 99% चांसेस हैं टेंथ के एग्जाम्स आपके रद्द हो जाएंगे। बट class 12 के लिए क्या करें, class 12 वाले अभी भी अपने प्रिपरेशंस को करते रहें, क्योंकि आपके टाइम टेबल्स जो बनेंगे वो भी टाइम टेबल्स कुछ ही दिन के अंदर आपके सामने आ जाएगा, बोर्ड अपलोड कर देगा उसको वेबसाइट्स पे, ठीक है ना। तो उस पर भी निर्णय कब लिया जाएगा, जब बैठकें होंगी, ठीक है ना। देखिए वेट करिए कब तक ये सारी चीज़ें चलता है। और आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।